अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज कुछ मीठा खाने को दिल कर रहा है और आज मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ fruit creamy delight. तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाल सब्सक्राइब वाले बटन को दबाइए, साथ ही बेल आइकन को दबाइए। वीडियोस अच्छी लगे तो थम्स अप दीजिए। fruit creamy delight के लिए आपको हैवी क्रीम चाहिए। तो हैवी क्रीम मैंने अपनी मशीन में डाल ली है और अगर आपके पास नॉर्मल बीटर है तो आप वो यूज़ कर लें। यहाँ पे आपको कंडेंस मिल्क की ज़रूरत पड़ेगी और यहाँ मैं दो बड़े चम्मच हीटफुल कंडेंस मिल्क के ऐड कर दूँगी। और अगर आप चाहते हैं कि मैं कंडेंस मिल्क की recipe आप लोगों के साथ शेयर करूं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा मुझे, तो मैं इंशाल्लाह आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए जी, हम अपनी मशीन ऑन कर लेते हैं और अपनी हैवी क्रीम और कंडेंस मिल्क को अच्छे से बीट कर लेते हैं। कंसिस्टेंस हमारे क्रीम का बिल्कुल ज़बरदस्त हो गया है, हमारी क्रीम रेडी है और अब हम अपने fruit पे आ जाते हैं। मैंने यहाँ पे अपनी पसंद से fruit ले लिया है, आप अपनी पसंद से fruit ले लीजिएगा जो भी आपके घर में अवेलेबल है। मैंने यहाँ पे कैन वाला पाइनएप्पल लिया है, अगर आपके पास फ्रेश है तो आप वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पे आपकी चॉइस है, आप जैसा मर्ज़ी जो सा मर्ज़ी अपनी पसंद से fruit ऐड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अपने सारे fruit को अच्छी तरह से काट लेंगे और प्यारे प्यारे क्यूब्स बना लेंगे। ये हमारा fruit creamy delight जो है बहुत ही creamy सा, healthy और yummi सा बनता है। जिस दिन आपकी कोई क्रेविंग्स हो मीठे पे तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। healthy भी है, creamy भी है, yummi भी है, आपको बहुत ही मज़ेदार लगेगा ये। पार्टीज़ पे बना के रख सकते हैं, जब कोई गैदरिंग्स हो तब बना के रख सकते हैं। iftari में स्पेशली बहुत ही yummi लगता है और ईज़िली बन जाता है, बहुत ही खूबसूरत लगता है और ऐसे लगता है कि जैसे बहुत मेहनत की है, पर सिर्फ 10 मिनट्स में इतना प्यारा सा हमारा ये fruit creamy delight तैयार हो जाता है।
यहाँ पे मैं एक एप्पल ले लूँगी और एप्पल को मैं पील नहीं करूँगी क्योंकि विटामिन सारे छिलके में ही होते हैं। और कुछ लोगों को क्रंची fruits नहीं इतने अच्छे लगते, तो यहाँ आप पे ख़ुद पे डिपेंड करता है, चाहे आप हाफ़ एप्पल डाल लें या एक पूरा डाल लें। मैं पूरा डालूँगी क्योंकि हमारी फैमिली को क्रंची fruits अच्छे लगते हैं और अगर आपकी फैमिली को जूसी fruits ज़्यादा अच्छे लगते हैं तो आप वो ज़्यादा डाल लें। चलिए जी, यहाँ हम अपने मज़ेदार से अंगूर डाल लेंगे। आप ग्रीन अंगूर डाल लें, तो यहाँ पे मैं पर्पल यूज़ कर रही हूँ।
चलिए जी, यहाँ पे अब लास्ट में हम एक banana ले लेंगे और आप लोगों को जैसे कि पता है कि केले को हमेशा एंड पे काटते हैं क्योंकि ये काला पड़ जाता है। और यहाँ पे आज एक चीज़ की मुझे बहुत कमी फ़ील हो रही है और वो है mango. mango फलों का बादशाह है और ऐसे फ्रूटी creamy डिलाइट्स में और नॉर्मल fruit चाट्स में भी mango बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मेरे पास कुछ खुश्क mango हैं, सूखे हुए ड्राई fruits में आते हैं ये, तो मैं वो यूज़ करूँगी और वो अपनी इसमें creamy delight में ऐड कर लूँगी ताकि मुझे mango की कमी ना फील हो। तो अगर आपके पास फ्रेश mango है तो आप वो यूज़ करें लाजमी। चलें जी, इसको अब हम डिश आउट कर लेंगे। और यहाँ पे मेरे पास कुछ मेवे हैं, अखरोट, बादाम, किशमिश। उसके अलावा मेरे पास यहाँ पे मुरब्बा है रेड कलर वाला, अगर आपके पास और कलर है तो आप वो भी यूज़ कर लें। ये मैं यूज़ करूँगी इसको डेकोरेट करने के लिए। तो यहाँ पे अब मैं अपनी fruit creamy delight को बाउल में डाल लूँगी। और ऊपर से हम अपनी जो अखरोट और बादाम, किशमिश और मुरब्बे हैं वो डाल लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त सा हमारा लग रहा है fruit creamy delight और बहुत ही yummi लग रहा है। मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। ये देखिए माशाल्लाह।
चलें जी, अब आपको मैं सर्विंग टिप्स भी दे देती हूँ। किसी प्यारे प्यारे सी प्यालियों में अगर आपके पास इस तरह की आइसक्रीम वाली प्यालियाँ हैं उनमें डाल के सर्व कीजिएगा अपनी फैमिली को। आप भी खुश होंगे और आपकी फैमिली भी खुश होगी। और इसके ऊपर भी हम बादाम पिस्ते थोड़ा सा शीरा गिरा लेंगे। अगर आपके पास शीरा नहीं है तो आप नॉर्मल रूह अफ़ज़ा भी ऊपर डाल सकते हैं। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी recipe. अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।